नमस्कार बच्चो आज हम आपको एक गनित की नई अवधारणा के बारे में समझाएंगे पिछली अवधारणा में हमने आपको क्रिक्तरफल के बारे में बताया था आज की वीडियो भी बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाली है वीडियो को अंतर तक देखिएगा जाएगा क्योंकि आज गनित की सबसे महत्वपूर अवधारणा हिस्से और पूरे ये एक बटा दो आठ बटा बारा ये भिन्ने ये भिन्ने क्या होती है इनके बारे में हमन आपको बताने वाले हैं पहरे बच्चो आप जानते हैं ये मेरे पास कितनी सीटा है एक इसको वन कैसे कैस दूम कितनी सिटे दो सिटे ना इस गौड आप अगर मेरे पास तीन चार इतिες चार हैं जाए सब्सुने रिख सकते हैं का इंकों से तो आप पूरेची उते हैं के बारे मेरे पास एक चीट थी मैंने इस सीट को इन गोलू और गुलु गॉल Awesome ना मैंने एक एक संदर घ्राइंग बना सके तो मैंने तो मैंने क्या किया इस सीट को बीचों बीच, दो बराबर हिस्तों में बांट दिया, ऐसे दो बराबर हिस्ते कर दिया, एक सीट के, सीट एक थी, अब यह हिस्ते कितने आगे इसके, दो, तो आज हम आपको हिस्तों के बारे में ही बताएंगे, इसको यह भी जानते हैं, आप इसको क्या करते हैं, यह आधा ह इसको लिखने के लिए हम इस प्रकार के अंकों का इस्तेमाल हम करेंगे इसमें दो ट्रेम आएंगी एक उपर वाली और एक निचे वाली हम उपर वाले को हम अंस कहेंगे निचे वाले को मैं हर कहेंगे निचे जो अस और लिवे टाउ एक हेपया धीनो मीनीट आपने का ति यहीचर्वेया बात करेंगे अनुह ब्राबर हिस्से कर दिये है तीन ब्राबर हिस्से हैं ना इस यह को लिखा ना इक बटा दो और यह तीसरा भाग तीसरा हिस्सा इसको कैसे लिखेंगे एक सीट और तीन बराबर हिस्से, तो इसको लिखेंगे हम एक बटा तीन, यह द्यान रखना है, जो निच्छे वाली हमने हर है, वो बताती है हमें, कि हमने कितने हिस्से की हैं, अगर हम इसको चार बराबर हिस्से में बांटें, यह देखी रहा, तो इस हिस्से को कहा लिखें यह देखिए यह सुन्दर साइमें डिजाइन में बढ़ा हुआ है इसमें एक सीट को कितने खन्न में बनता हुआ है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दर्स, गयारां, बारां, तेरा, चोदा, पंदर, सोलां, बरापर हिस्से में बटाया है तो आप एक हिस है यहने कि शोलां बराबर हिस्से के है, और यह एक हिस्सा हमने ले लिया, तो इसको आप बच्छों में बराबर बराबर बाढ़ सकते हैं इसी प्रकार से जैसे हमारे पास यह, दखिए, एक सीट है संदर्शी, इसके मैंने कितने भाग किया हुए है, एक, दो, तीन, चार, इस के भीन आठ बटा बाराः है इसी प्रकार से हम भीनों के बारे में और आगे विस्तार से इसी प्रकार अगल इसके नों से करतें तो यह कुंण सा इस्ता है यह एक बटा नों कहलाECA जैसे मैंने गोड़ लगाया वही है यह निल्ड और पीला इसमें पीले भाग के बिन कि लिए पिले भाग दो है ना एक बटा चार यह और एक बटा चार तो इस प्रकार से वाइने हो आप जानते ही हैं हमारे राष्ट्य ध्वज में कितने रंग होते हैं बच्चो हमारे त्वज में 3 रंग हैं केश्रिया सफेद ॉर हरा यान्निक हमारे ध्वज को इस प्रकार से कि एक से कद्नी है . इसी प्रकार से आपके विदाले में गनित- कलब बना हुआ है जन्डा है झो इसमिन पांच रंग है कितने रंग है बशांच तो इसमें लाल भाग की इफिन देशा हिता है यह यह वटा नेयर भीति एक बैटल को हिए बराबर हिसे यह तो इसके लाली भरत बोटल को गया हिए हमारी तरहने बीकात पुस्तो्ति क्या करदेनक मां जल्टू है गहाँ बहाल न है गॉट्टू तो इसमें कि में तीन को ब्राबर भागों में बहता हूं अ कि को बिल्बाभभ भागो सब्सक्राइब आभ ना-ख़चिज को है तो इसमें आप बताएंगे ये फिर कि विन का फ़ुन जा घाग है गुलाबी का ररगी बिन कुझ जिए लिए आठ हो इससे है ना तो इसका लिखी लुड़ है 8 और लाओ रंके विन को थी लुड़ पार्ट न करने का यह देखिए यह यह दोनों को द्यान से देखिए लोगत देखिए कि इसकी बराबर एक बड़ार के बराबर है एक बड़ा चाहर इसके बारे यह अग इसके बाराबर वीडियों बढ़ेंगे तब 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 मजू की तोगलेट थे सब्सक्राइब कोने मंजु मंजु ने अपने फैंस को प्रणी वड़ेब बलाया हुआ है किस जब देखते हैं आपके किसे एक कोश्चन है मंजु की सहलियां जो बड़ेब आया हुई है है राजी सुगंधा और सीला राजी प्रचुकार्टी, सुगंधा और सीला उसने तीन सहेलियों को अपने बड़े पर बुलाया है प्रंतु उसके सामने समस्या यह है मंजु के सामने कि मंजु के पास कियाल एक ही चोकलेट है यह और यह बारा हिस्स्व में बटी हुई है इसको चार भराबर भागों बाठो ने कि उसने एस पहुत इसके चार भराबर भागों बाठो फाए पुत ने कि 12 का एक चुथाई 12 को 4 बद्बर हिस्वें बाट दिया यनिकि 12 को चार से भाग कर दिया चार दिया 12 तो कितने हिसे आगए हमारे पास 3 हिसे आगे 3 हिसे 3 हिसे 3 हिसे उसने राजी को दे दिये अब क्या करती है वो सुगणधा को एक तिहाई भाग सुगंदा को देती है, अब क्या करें कि चोकलेट को तीन बराबर हिस्से कर देए, तीन बराबर हिस्से कर दीए, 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 तीन बराबर हिस् में वटना पड़ेगा इसने क्या किया बीच से बाट दिया एक दो थी य क्यों अब शेवर नहीं इस प्रकार से शेवर बांपर को तो बारा का एक बटा छे बराबर है, दो हिस्से, और शेस हिस्से उसने खुद खा लिए, शेस कितने बच गए हिस्से, कुल देखो बारा हिस्से थे इसने, कितने हिस्से थे, बारा हिस्से, और तीन हिस्से उसने राजी को दे दिये, चार हिस्से सुगंदा को, यानि एक तिहाई भाग, तो मन्जू ने कितने खाय बच्चो ब्रावे तीन इसे तो मन्जू ने कुल चोकलेट का कितना भाग कितनी भीन है तो इसके भीन भीन निका लेंगे कुल कितने हिस्से थे बारा हिस्से तीन इस नहें खा लिये तो मन्जू के भीन कितने होगी मंजू की हिस्सा कौई इसा होगा बच्छो इसका तीन बचा बारा इन। था या दा एक चार तीन बड़ावि इसका कितनी बनेगी एक चुथाई बाग उसने एक चुथाई भाग उसने यह देखिए वक्षे यह मेरे पास एक त्रीवुज है अगर हम इसके दो बराबर हिस्से कर जाएं देखो यह इसको पुरा-पुरा धक लेते हैं यह देखो यह निले भाग के बिन कितनी है यह अब अगर हम इसके तीन बिन को लिखेंगे हैं हम एक भड़ा-दो इसमें दो हिससे यहनं कि हर कितनी यह दो और अंस कितना है एक अगरHH कितने बिन कितनी ब्राबर हिस्से करेंगे देखो टबस्तंव जासल मालते हैं अगी हम एक बट्स्तंव करें को निनकु उत्था Harald,Hissenschaft, कितने प्राप है इस से कि है चार तो इस से पीरे भाग की भीन कितनी लखेंगे इसकी भीन लेखेंगे हैं टो एक उन इस रापके पार आपके बुक में दिया हुआ है एक त्री फुचत है आपके पास त्रीभूज और यह तत्रीवी जैरे ठीज आ इसको यहां से है तबत और कि ऑन टाए है क्या और ट्रीके से इस दिस्कोंती बाँसे बात सकते हैं जी कुस्ट्टन आपके तो इस प्रकार से भी हम इस त्रिवुज को तीन बराबर हिस्सों में काट सकते हैं तो आपके बाद दो तरीके पहरे बच्चो आपकी गनिच की पुस्तक गनिच का जादू पुस्तक में से पचास इक्यावन बावन त्रेपन और चोवन आप खुद कीजिए अगली वीडियो हम बहुत इंट्रेस्टिंग मैं कहानी सुनाओंगा आपको कहानी में हम उसको बांटेंगे और देखते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करते रहिएगा